हमारा chapter का नाम क्या है issue of shares कुछ classes हो गई यह exact कितनी classes होई है वो सारी application के अंदर मिल जाएंगे आपको ठीक है ना आज हम करेंगे security premium के उपर last class में हमने discuss किया था थोड़ा सा security premium क्या होता है मैं बता देता हूँ हर एक share का ना एक अपना face value होता है face value आप सभी ने 12th में किया है तो आप अच्छे से जानते हो कि shares जो होता है वो 10 रुपे का एक होता है और 10 रुपे से जितने भी extra लेते हैं और उसे security premium कहते हैं मान लो मैं 10 रुपे वाले share के बतले मैं आप से बोलू कि 2 रुपे मैं आप से extra लूँगा तो आप बोलेंगे सर ये 2 रुपे किस चीज का मानना जाएगा हमारा बताईए security premium का simple सी बात है ये जब 2 रुपे security premium है और इसको हम टुकडो में मंगाएंगे मैंने कहा कि आप से total 12 रुपे लिया जाएगा तो 12 रुपे जो आप से लिया जाएगा कुछ इस तरीके से लिया जाएगा मान लेते हैं 2 रुपे मान लेते हैं 5 रुपे और मान लेते हैं 5 रुपे ये कुछ इस तरीके से दिया जाएगा अब एक question raise होता है सर अगर ये इस तरीके से हमें दिया जाएगा डिटेल में तो मुद्दे की बात है कि security premium कहा होगा तो हमेशा याद रखना है जब question में कुछ भी ना बोला जाए ना कुछ भी नहीं बोला जाता तो always security premium कहां consider करेंगे पता है allotment पर यानि allotment की अगर मैं बात करूँ तो allotment क्या रहेगा allotment रहेगा जी हमारा 3 रुपे हमारा रहेगा share capital के नाम का और 2 रुपे रहेगा हमारा security premium का अभी general entry भी देखेंगे इसके चिंता मत करो तो पहली बात जब question में कुछ ना बोला जाए तो security premium कहां adjust करना है security premium आपको adjust करना है allotment पर तो यानि premium की general entry भी कहां जाएगी allotment पर example मैं ले लेता हूँ के मैंने जो यहां पर issue किये हैं वो 1000 share issue किये है suppose example ले ले लेते हैं के मैंने 1000 share issue किया है general entry देखिए simple general entry अगर मैं first की मैं बात करूँ तो क्या करोगे आप entry bank account debit मैं basic basic चीजे बता रहा हूँ अभी आप 12th class में अच्छे से आता है यह आप लोगों को तो bank account debit bank account debit की अगर मैं बात करूँ तो यहां पर 1000 share है तो 1000 into में 2 कितने रुपए आ जाएगे और 2 क्या आ जाएगा बताओ to share application to share application क्योंकि 2 साल का जो gap हो गया है या फिर आपने 2 साल के बाद पढ़ रहे हैं तो कोई चीजे भूल चुके होगे तो इसलिए मैं starting से ही लेके चल रहा हूँ अब अगले point पे चलते हैं तो अगली entry किसकी करेंगे हैं share application account debit है ना 2000 रुपए to equity share capital equity share capital और यहीं पर लिखेंगे to security premium कुछ जगह पर ऐसे लिख देते हैं security premium reserve और कुछ जगह पर हम लिखते हैं सरफ और सरफ security premium तो आप कुछ भी लिखिये चलेगा तो to security premium amount की अगर हम यहां बात करें तो amount क्या क्या आएगा बताइए amount देखे पूरे इसमें तो 5 रुपए के हिसाब से जाएगा 5,000 और इसके अंदर जाएगा share capital के हिसाब से तो share capital यानि 3 into 1000 तीन हजार और यहां जाएगा हमारा 2000 अगर मैं being थोड़ा सा औरली बता भी दो तो share allotment amount due यहां तक entry में कोई doubt नहीं होना चाहिए वैसे अगली entry क्या करेंगे हम bank में पैसा आएगा bank account debit to share allotment कितने रुपए आएगे कोई failure वगएर नहीं है इसके बाद हम fail वाली entry देखने वाले है 5000 और 5000 कोई डिक्कत यहां तक कोई परिशानी clear है यहां तक उससे अगली entry किसकी करेंगे हम simply share final call की entry होगा हमारा share final call account debit to equity share capital amount क्या आजाएगा यहां पर 5 रुपए है तो पूरे 5000 और अगली entry क्या करेंगे bank में payment आजाएगा हमारे bank account debit to share final call final call अब जल्दी बताजीजिए कितने बच्चों को यहां तक के entry में doubt है अगर कोई doubt है तो comment में करके आप बताईए और जो अभी offline mode में पढ़ रहे हैं जो आप पढ़ रहे हैं आपका कोई doubt है तो बताई basic entry है यहां तक clear है तो यह security premium कैसे adjust किया जाता है may be possible ऐसा हो सकता है कि हमारा security premium एक रुपे मैं यहां बोल दूँ और एक रुपे यहां बोल दूँ तो एक रुपे वाला security premium यहां जाएगा credit में और एक रुपे security premium यहां जाएगा यहां पर आ जाएगा हमारे एक रुपे के सबसे हजार और यहां पर कितना आ जाएगा हजार यहां जरूरी नहीं है कि allotment पर हो अगर question जहां भी बोले आपको security premium वहीं पर adjust करना है अगर ना बोला जाए तो allotment पर मानते हैं ठीक है ना हो सकता है question में बोले कि security premium will be considered on the final call तो security premium यहां था हमारा final call पर clear है ना तो चलिए फटा फटा एक बार इसको note करिए फिर हम अगले topic के उपर चलेंगे area जो की most important topic है